कि एलो गाइस कैसे हैं आप सभी लोग आईस की इस वीडियो में हम देख रहे हैं जो भी जात्र वी ए सेकृंडेर में है उनके लिए हम लेके आए हैं वी ए सेकृंडेर वालों के लिए एजूकेशन का पेपर है जिसे हम सिक्षाशास्तर कहते हैं अगो सिक्षाशन कहते हैं इसका फ़र्ष्ट पेपर की बात करेंगे हैं तो फस्ट पेपर दोस्तों कौन कौन दिंखो फ़र्ष्ट पेपर में जो हम एम्शी की कोश्रिप जो आ रहा है है अपके 2021 के इंप्रोमेंट exam की बात करेंगे या फिर आपका बैक पेपर जो भी हो रहा है कानपूर इनिवस्टियों फिर एमज़िपी या रोल कंडी इनिवस्टियों तो उसके लिए मौश्ट इंपोटेंट है 2021 के इंप्रोमेंट या फिर बैक पेपर के लिए तो सभी चात्रों से कहना चाहेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब करड़ों दोस्तों को शेर कर दो और बहुत ही जल्दी जो बीए के चातर हैं, बीएस्सी के चातर हैं और बीकॉम के चातर हैं उन सभी के लिए हमने एप पिलो स्टोर पर पुब्लिज कर दिये हैं एमसी के कोश्चन हों कि आप बहां से एप को भी डालोड कर पाएंगे लिंक डिस्कप्शन बॉक्स में है एपों का बहां से जाके डालोड कर लीजिए चाहें तो आप PDF भी डालोड कर चकते हैं इस PDF को भी हमने सीधे अपनी साइड पर पब्लिस कर रखा है आप बहां से जाके डालोड कर सकते हैं इस वीडियो में यूनिट फर्ष्ट को देखेंगे यूनिट फर्ष्ट बहुत इंपोटेंट है शिक्षा सास्तर के लिए जो भी इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला मैं आपसे बादा करता हूँ 2021 के इंप्रोमेंट एग्जाम में आप 85% लेकी आएंगे आप चैनल को सस्क्राइब कर ले पहला कोशन आपके सामने है और कोशन के चार विकल्बदियों होगे यहां आपका आंसर होगा नीचे लगा हुआ यहां पीडियाप को डानलोड करते हैं पीडियाप को link भी description box में दे रखा है जाके download कर लीजे और यहां आपको आंसर बताना है क्या आंसर रहे tiden यहां बोला गया है साइकलॉजी का सांवडिक अर्थ क्या होता है सभी लोग बताएंगे सांवडिक अर्थ क्या होता है तो सभी का अंसर आना चाहिए साइकलोजी का मतलब होता है आत्मा का विग्यान option नंबर B रहेगा next question यहां देखिए किस भासा का शब्द है तो आप सभी कहेंगे यह लेग्टिं भासा का सब्द है option नंबर A की बात करेंगे next question है मानब बिग्यान, मानब प्रकृति का बिग्यान है यह किसने कहा था, सभी का अंसर आना चाहिए जो मनो बिग्यान है, वो मानब प्रकृति का बिग्यान है यह किसने कहा था, सभी लोग बताएंगे एक बार तो सभी का आना आना चाहिए ये था वोरिंग और लेंग फेंड ने कहा था option no.b की बात करेंगे यहां बोला गया है मनोविग्यान व्यवहार का निश्चित विग्यान है यह कतन किसने दिया था आप सबी लोग बताएंगे यह कतन किसने दिया था तो सबी बिल्कुल ठीक है यह वाट्सन द्वारा दिया गया था option number C की और जाएंगे next question आपके सामनी है यहां बूला गया है देखिए विहर नामक पुस्तक के लेखक कौन है तो सभी का अंसर आना चाहिए यह कौन है बिटा सभी का अंसर क्या आएगा यह आएगा वाट्सन है देखिए विहर जो नामक जो पुस्तक है उसके जो लेखक है वो कौन है वाट्सन है option number A की और जाएंगे next question है मनो बिग्यान मानव व्यवहार बा मानव संसादनों का अध्यन है यह परिभासा दी किसने परिभासा दी थी तो आप सभी का अंसर आएगा यह question आ सकता है कि मनो बिग्यान की प्राचिंतम परिभासा थी तो आप सभी कहेंगे जो मनो बिग्यान की प्राचिंतम परिभासा थी वो क्या थी सभी का अंसर आना चाहिए चार option आपके सामने है तो आप कहोगे आत्मा के बिग्यान के रूप में option number सभी का सी आएगा next question की और चलते हैं यहां मूला गया है अधूनिक सिक्षा आधारित है अधूनिक सिक्षा किस पर आधारित है सभी का अंचर आना चाहिए अधूनिक सिक्षा किस पर आधारित है सभी लोग बताएंगे अधूनिक सिक्षा किस पर आधारित है तो आप मनो विज्ञान पर लगाएंगे नेक्स कोश्चन है मनो विज्ञान के पिर्भाव से इसको और बढ़ा कर लेते हैं देखिए यहां मूला गया है मनो विज्ञान के पिर्भाव से सिक्षा में प्रमुक परीबरतन हुआ है तो कौन सा परीबरतन हुआ है मुझे बताइए तो आप आप सभी का अंसर आना चाहिए option number दी भी सिक्षा कह सकते हैं सिक्षा वाल केंद्र हो गई option number जिसने भी दिया है भी परमसत्त अंसर होगा next question बोला है प्रतम मनोविज्यान प्रयुक्साला की इस्थापना की गई तो आप सभी को पता है यह कहां की गई ती यह किसने की तो अपने मन फिर उसने अपने मन का त्याग किया उसके बाद उसने चेतना का त्याग किया और अब है विवहर का विधी को स्विकार करता है यह किसने कहा था तो सभी का अंसर आना चाहिए option number c जिसे वुड़र्थ कहते हैं option number c की और जाएंगे ठीक है कह सकते हैं next question की और चलते हैं यहां बोला गया है निम्नेकित में से किस मनोविध्यान एक ही चेत्र में है ठीक है एक ही चेत्र के हैं और चौता उससे भिन है यह कौन है और मनोविध्यान की किस साखा से संबंदित है तो सभी का अंसर आना चाहिए यह है प्रोवेल से option number B की ओड़ जाएंगे next question है किसने कहा मनो बिग्यान मानब पिरकृति का बिग्यान है तो आप कहेंगे ये किसने कहा था ये bro कह सकते हैं वोरिंग ने कहा था ये किसने कहा था बोरिंग ने कहा कि मनो बिग्यान मानब पिरकृति का बिग्यान है option number B की ओर जाएंगे मनो बिग्यान वेभार की बस्तू पर्क और कह सकते हैं विदहिक बिग्यान है ये परिभासा किस ने दी थी तो आप सभी कहेंगे ये वाच्चन द्वारा दी गई थी option number C की ओर जाएंगे next question है मनो बिग्यान डॉट डॉट का बिग्यान है मनो बिग्यान किसका बिग्यान है तो आप कहोगे ये मन का बिग्यान है next question है मनो बिग्यान की अधुनिक परिभासा का रूप है तो आप कहेंगे ये विवार की परिभासा का रूप है option number जिसने भी दिया है दा बिलकुल right है ठीक है विवार की विग्यान का रूप है next question यहां बोला गया है मनो विग्यान की प्रित्थम प्रयोग साला कब इस्थापित की गई तो आप सभी कहेंगे 1879 में की गई थी next question यहां बोला गया है सिक्षा मनो विग्यान सिक्षा की कह सकते हैं सहायता करता है तो आप सभी का आना चाहिए उप्रोग सभी का व्यक्तिकत विंता का द्यान रखने में और कख्षा समस्याओं को समाधान में और उप्रोग्त शिक्षण विधी चुनने में उप्रोग्त सही रहेगा option नमबर डी next question यहां बोला गया है discovery of psychology पुस्तक किसक ने लिखी थी तो आप सभी का आंसर आएगा जैंस कहन सकते हैं जैंस डौवर सने के लिखी थी option नमबर सी की और जाएंगे next question यहां बोला गया है सिक्षा में मेरा अभिप्राय बालक और बालक एवम मनुस्य के सरीर और वास्तिविक आत्मा के सर्वुत्तम अंस की और आप से बादा करता हूं यहां से 85 परशेंट आपके पेपर में देखने को मिलेगा आप पीडियेफ को डानलोड करने ना लिंक डिसकप्शन मॉक्स में है यहां देखी यहां कह रहा है सिक्षा मनुविग्यान मनुविग्यान की बहसा का है जिसका संबंद पढ़ने आप्शन नमबर डी की और जाएंगे नेक्स कोशन बोला गया है यह देख लेजए मनुविग्यान आचरणवा विवहार का या थार्त विग्यान है यह किसने कहा था तो सभी का अंसर आना चाहिए यह वाट्चन दोरा कहा गया था आप्शन नमबर एक ही और जाएंगे ने आपसे बादा करता हूँ यहां से आपको 85% देखने के मिलेगा आपसे गारंटी के साथ कुछ भी बाहर नहीं जाएगा आप विस्बास करिए एक भी कोशन बाहर नहीं जाएगा आप यहां से सारा का सारा देखेंगे दो बुक्से कोशनों को बनाए है पीडिएफ का इनिवेस्टि फिस को लिए जैसे कि काल पर इनिवेस्टी हो गैने प्रवाशव आमग मघिए बघ्ज्व को आप करोगे यह वी किसका है तो आप कहोगे सभी का आना चाहिए बताईए क्या रहेगा सिक्षा क्या होता है विटा मनु विज्ञान का महत्व है तो आपको उप्रुक्त सभी का महत्व है एक है अनुसासन में भी और अध्यापन का साइक में भी और उचित पार्डिकरम का निरदारित में भी उप्रुक्त डी रहेगा नेक्स कोशन इहां बोला गया है सिक्षा मनोबिग्यान की अधिन के लिए क्या होगा आप कहोगे सर्बुत्तम बिलीवे ये है ये फिर वे है जो परिस्ति विसेश में उद्देश की पूर्ती करती है option number D की हो जाएंगे नेक्स कोशन इहां बोला गया है सिक्षा मनोबिग्यान की उत्पत्ति मानी जाती है तो आप कहोगे सिक्षा मनोबिग्यान है उसकी जो उत्पत्ति मानी जाती है वो मानी जाती है 1900 से option number C की हो जाएंगे gowशन है एहाँ बोला गया है इसप्रेकार से आता है कोशन तो आप कहेंगे थॉंड प्रियासों से यह पोड हुआ है या फिर प्राप्त हुआ है option नमबर एक यह जाएंगे next question है मनोबिग्ञान का अतीत लंबा है परंतु उसका इतिहास संशिप्त में संशिप्त है यह कथन किसका है मतलब कि मनोबिग्ञान का जो अतीत तो वह लंबा है परंतु जो इतिहास है वो संचिप में हैं तो ये कतल्ड किसका है तो सभी का आना चाहिए यह किसका है तब लोग बताएंगे इस question को तो आप सभी का और सभी का answer option number C आना चाहिए अइविं खार का है option number C क्योंच्याएंगे नेक्स कोशन यहां बोला गया है सिक्षा मनुन बिग्यान मानुविय विभार का सक्षिक परिस्तियों में अध्यन करता है ये कथन किसका है तो सभी का अंसर आना चाहिए क्या ऐगा बेटा इसके नगर का है ऐप्शन नमबर जिसने भी दिया है नेक्स कोशन यहां देखते है मनु बिग्यान सिक्षा का आधार वुद बिग्यान या आधार शीला है यह कथन किसका है तो सभी का अंसर आना चाहिए उप्षन नमबर जो भी देगा बिल्कुल राइट बिल्कुल ठीक रहेगा इसके नर का है उप्षन नमबर क्या हो जाएगा बिटा क्या हो जाएगा इसके नर उप्षन नमबर बी की ओर जाएगे नेक्स कोशन है मनु बिग्यान बिभार अलुभाब का बिग्यान है यह कथन किसका है तो सभी का अंसर आना चाहिए यह भी इसके नर का है option number B की ओर जाएंगे next question है शिक्षा वनुबिग्यान की बिचे सामागरी का संबंद शीखने को प्रिभावित करने बाली दसाओं से है ये परिभासा किस की लिखत है तो आब सबी बताएंगे तो परिभासा लिखी थी क्रो को बालिकी लिखी थी क्रो को बाक्रो के द्वारा लिखी गई थी option number B की ओर जाएंगे next question यहां बोला गया है शिक्षा की पिर्किरिया पूर्ता वनुबिग्यान की किरपा पर निर्भर है और ये कथन किसका है तो आप सभी का अंसर आएगा ये है B N जाका option number A की ओर जाएंगे next question है मनुबिग्यान की पिर्थम प्रियोग्षाला कहां इस्तापित की गई तो सभी का अंसर आना चाहिए क्या आएगा वेटा एक बार बताएंगे option number जो कह सकते हैं प्रियोग्षाला जो इस्तापित की गई थी लीब जिंग था वहां की गई थी option number हम एक ही ओर जाएंगे next question यहां बोला गया है जन्म से व्रद्धावस्ता तक सीखने की अनुभवों का वर्डन और मनलब की व्याख्या करता है ये परीभासा इसके लेखा की है तो सभी का अंसर आएगा option number ये भी बाक्रो की है option number बी की ओर करेंगे next question है सिक्षा मनुभिज्यान का अध्यन करता है तो सिक्षा मनुभिज्यान का जो अध्यन करता है वो सेक्षिक परिसेतियों में माना वेभार को करता है option number हम एक की ओर जाएंगे देखिए मेरे दोस्त question को पढ़ा करो answer को पढ़ा करो question को पढ़ा करो answer को फाल्तू पढ़ा करो क्योंकि आपको mind उसको नहीं देखना है जो answer है तैसी आप चार option में से एक पढ़ोगे कभी भी चार option आ जाएं तो तुरंत आप लगा दोगे इसका answer होगा तो इस लिए सही से पढ़ो यहां बोला गया है शिक्षक मनों बिग्यान अपना अर्थ सिक्षा से जो समाजिक पिरकिरिया है तथा मानवो यह फिर मनों बिग्यान सब्सक्राइब करती है किस ने कहा ये जो किस ने कहा था तो आप सभी लोगों का अंसर आना चाहिए option number क्या होगा बेटा ये इसके निर्ट की द्वारा कहा गया था c रहेगा next question कि उचलते हैं सिक्षा मनोबिग्यान सहयक है किस में सायक होती है तो आप कहेंगे संपूर्ण पिरकिरियाओं को समझने में option number D की ओर जाएंगे next question है ये कथन है जो मनोबिग्यान सिक्षा को अनेक धारणाओं वासिद्धान प्रदान करके उनकी उन्नती को उन्नती में योग देता है ये कथन किसका है तो आप सभी कहेंगे ये किसका है विटा कह सकते हैं कुम्पु स्वामी का है option number हम भी की ओर जाएंगे सिक्षा मनोबिग्यान अध्यान करता है किसका अध्यान करता है तो इन में से सभी का एक होता है अधिकम में पिरकरिया का भी करता है और अधिकम करता का भी करता है और अधिकम परिस्तिकियों भी करता है option number day की ओर जाएंगे next question यहां बोल रहा है निमने के तमेंसे किसी विदी सिक्षा मनोबिग्यान की बस तु निष्ट विदी नहीं है तो आप सभी कहेंगे यह आत्म निरक्षण विदी नहीं है और बाकि जीवन यह तो सारी विदियां है जीवन इतिहास विदी भी है प्रिवावात्मक विदी फिलना विदी यह तो है लेकिन आत्मन रक्षण विदी नहीं है मनुपित ग्याने की लेक्स कोशन अपनी तर्टी के कारण बैग्याने के विदी के रूप में निरक्षण विदी अभा कह सकते हैं अभिश्वन यह है यह कतन किसका है तो आप सभी का अंसर आएगा यह है कह हुझ जाएंगे रेकको हैं नेक्स कॉस्टन यहां बोल रहा हैं मनोवधि में विधी के जनमदाता कौन है मनोवधिया नहीं बिदी के जन्मदाता कौन है आप यह पूछेंगे तो आप कहेंगे option नंबर क्या होगा option right रहेगा राइड है जो बिदी है उसके जन्मदाता कौन है नेक्स कोश्चन यहां बोला गया है वह कतन है कुछ कह सकते हैं अनुसंदानों के लिए प्रवागतमा के विदी को बहुद जो बहुदा सर्वुत्तम विदी समझा जाता है तो आप सभी काना चाहिए यह तो इसके कह सकते हैं इसके नतवारा ऑफ्षन नंबर एक ही हो जाएंगे नेक्स कोशन यहां बोला गया है निरक्षण विदी में किया जाता है तो आप कहेंगे यह जो मर सिक्षा मनों बिग्ञान होता है इसे उप के र्याँ में यह द्यक्षा सब्सक्राइब किया जम्मा लिया है ये कथन-किसका है कि तो आप यह सभी आएगा क्या अप्शी नंबर है में वहाँ है इडम्स ऑुफ्ट्य नंबर रहेगा और जाएंगे ये जमाल लिया है प्रियोगात्मक विधी में जो णन्तरशन ड्रुपोर्ट है किस से लिगाती है तो अन्तरशन रिपोर्ट होती है तो अब सभी कांसर आएगा इसापते हैं जो तर्वात्रमिक विदी होती है उसकी जो अंत्र विभी के सकते हैं नेक्स कोशेन हें हैं अपनी सभाविनियरक्ति के कार्ण टैड्झयानिक विधी के रूप में नक्षण विदी कह सकते हैं अनिवश्य है ये कथन किसका है तो सभी का अंसर आना चाहिए option number ये किसका है बिटा option number B तो आप मैंने पैताया था वग्दस और हल्ड जो कह सकते हैं होलेंड है उनका है तो option number B क्यों जाएंगे ठीक है तो आप कहेंगे उपरुक्त सभी है एक है तो यथारता भी है ठीक है बिसमेंता ओफर और निश्वर पक्षता भी है option number जिसने भी दिया है टीपर हम सत्ता अंसर हो जाएगा तो आप PDF को डाउलोड कर ले पीडियाप का लिंक description box में है जाएए पीडियाप को डाउलोड कर दिये इसकी हम second unit को हम अभी हाली में publish करेंगे यह सत्ता सत्ता वाली question जो उपर कराये थे इसकी second वीडियो को हम अभी publish करेंगे तो चलो को subscribe करना ना भूले thank you